salman khan Bollywood के वो स्टार है जिनके साथ काम करने का सपना हर एक्ट्रेस का होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक एक्ट्रेस ऐसी है जिन्होंने salman khan का नाम सुनते ही फिल्म को करने से मना कर दिया था। फिल्म के लिए उन्होंने पहले मेकर्स को लंबा इंतजार कराया और जब मेकर्स ने उन्हें फाइनल कॉल की तो फिल्म को करने से साफ-साफ मना कर दिया और दो टुक कह दिया कि नए एक्टर की जगह आमिर को ले लो। फिर कई मौके आए जब इस एक्ट्रेस ने salman khan के साथ काम नहीं किया। ये कौन एक्ट्रेस है, क्या आप जानना चाहते हैं? अगर हाँ तो चलिए आपको ये फिल्मी किस्सा बताते हैं। ये वो दौर था जब salman khan ने Bollywood में काम करना शुरू ही किया था। साल 1988 में फिल्म kurbaan के निर्देशक दीपक बाहरी juhi chawla को अपनी फिल्म में हीरोइन लेने के लिए उनसे मिलने पहुंचे। जूही की उस समय फिल्म कयामत से कयामत तक सुपरहिट हो चुकी थी। जूही ने दीपक बाहरी की फिल्म की कहानी सुनी और बोला कि वो सोचकर बताएंगी। इस सोचने सोचने में ही juhi chawla ने एक साल निकाल दिया। दीपक की इस फिल्म के लिए salman khan को साइन कर लिया गया था और उस समय सलमान की फिल्म मैंने प्यार किया सुपरहिट हो चुकी थी। डेढ़ साल का लंबा इंतजार करने के बाद जब दीपक ने जूही से पूछा, आप फिल्म करना चाहती हैं कि नहीं, तो करीब डेढ़ साल निकल जाने के बाद जूही ने कहा कि वो फिल्म तो करना चाहती है पर किसी नए हीरो के साथ फिल्म नहीं करेगी। अगर किसी नए हीरो को ही लेना है तो मेरे साथ काम कर चुके आमिर खान को ले सकते हैं। इस फिल्म के निर्माता थे बॉबी कैंट, जो salman khan के अच्छे दोस्त थे। उन्हीं की वजह से फिल्म में salman khan को साइन किया गया था और दीपक जानते थे कि किसी और को हीरो लेना बहुत मुश्किल होगा, इसलिए उन्होंने जूही को ही मना कर दिया और एक नई हीरोइन ayesha jhulka को इस फिल्म से लॉन्च कर दिया। फिल्म बनी और रिलीज भी हो गई। सब ये बात भी भूल गए थे कि जूही से भी इस फिल्म के लिए बात की गई थी, लेकिन सलमान इस बात को नहीं भूले थे कि जूही ने उनके साथ काम करने के लिए मना कर दिया है। जूही की उस इनकार ने सलमान को ठेस पहुंचाई थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सलमान ने उस दिन ये ठान लिया था कि वो अब juhi chawla के साथ काम नहीं करेंगे। वक्त ने करवट ली और salman khan सुपरस्टार बन गए। एक के बाद एक उन्हें कई फिल्में मिली जिनमें जूही के साथ भी काम करने का उन्हें कई बार मौका मिला, लेकिन वो मना करते चले गए। काफी वक्त बीत जाने के बाद दोस्ती की खातिर डेविड धवन की फिल्म दीवाना मस्ताना में जूही के साथ कुछ मिनट के लिए नजर आए थे। इसके बाद उन्होंने साथ में कोई फिल्म नहीं की।